करेंगे विचारे को अजब परदे में उसको लाइल लगा दिया है, तो आगे तक कि जहां तक मदद हमको भनेगा उसको पुरा कर दो हमारी कहें हिच्छ होगे, हम भी सोचते हैं कि अच्छा जोब करें, मिले सरकारी सर्विस लग जाये रहाऊ, क्या पतनी का एक्जाम दिलवाने आए हैं 12th का देखिए फिलाल तो 5 साल उसका सरपंच है तो जनता का सेवा करना ही है नमश्कार आप देख रहे हैं लाइव स्टीज आपके साथ मैं हो मुस्कान अभी मैं मौजूद हूँ बाकिपूर बर्स हाई स्कूल के पास और यहां पर सारे परिट्ट्स आएए में अपनी बच्चेओ का एक्जाम दिलवाने के लिए आप देख सकते हैं कि सारे परिट्स बैटे हुए हैं इनसे चलिय चलते है और बात करते हैं कि बच्च्चे के बारों में इनसे जाते हैं आपसे जानना अच्छा होंगी, कहां से आई हैं आपको? हम? हम अनिशावाद से आए हैं तो बच्ची को पढ़ाने में कितना महनत लगा? बहुत महनत लगा बहुत महनत लगा और बेटी को आगे क्या बनाना है? आगे तो पढ़ार लिखा के सोच रहें कि आगे रुखे मेरी बेटी बढ़े अब तो उसका भवीस जान सकती है कि क्या बनेगी? लेकिन हम जहां तक जो फरज है हम उसको कर रहे हैं पूरा और सरकार से बेटी को पढ़ाने के लिए पैसा मिलता है? सरकार को तरब से मिलता है तब दिखिये मैटी का परिछाद देश रुकी है तो उसमें सुनते हैं कि कुछ पैसा मिलता है तो सोचे कि मदद मिल जाएगा तो अभी कोहां मिला है? नहीं मिला है फिर सोच रहे हैं कि कहीं जो अगर मिलेगा तो बिचरी के आगे रुखे कि बहुत मदद मिल जागा मैं ममी के तरब से मदद मिल रहा है तो सरकार थोड़ा मदद कर देंगे तो और आगे बढ़ जाएगी उसका उमंग हो जाएगा कि नहीं हम पढ़े तो कुछ फाइदा उठाए तो चाहते क्या है बेटी मतलब आगे जाके क्या बने कोई आपके मन में कुछ होगा कोई इच्छा होगी कि बेटी इंजीनेर बने या बेटी टीचर बने या बेटी कुछ तो करें तो बोर रही थी कि हम टीचर बनेंगे हम टीचर बनेंगे ममी मदद करेंगे पूरा बेटी को मदद करें रहे हैं हा की तो परऊचारी पराद करेंगे हैं अभी उसको उमर नहीं जैदा हुआ और बी पेरिंट्स न इनसे भी बात करते हैं अप से जाना चाहूंगी बेटी को आगे जाके क्या चाहते हैं न Australians आगे पढ़ाना चाहते हैं पर ही रहे है तो जितने पूछ सके है तो क्या चाहते हैं बेटी क्या बने ऊसका मन होगा वही चीज न बन सकती है हम को करनेश थोड़ी बनेगी अच्छा तो और रहे है अपना जे में निकल जाए वरज साधी कर देंगे अब फिर अब उसको पढ़ाएंगे आगे अब पढ़ाएंगे और भी पेरेंस हैं यहां पे उनसे भी बात करते हैं आपसे जानना चाहूँगी कहां से आएगे आप हम मुसले पुरहाट से आए हैं कहां से? मुसले पुरहाट से बेटी का एक्जाम दिलवाने आए है? हाँ, एक्जाम दिलवाने है तो आपसे जानना चाहूंगी कि बेटी को आप पढ़ाएंगी अभी कि फिर शादी करतेगी? कि नहीं नहीं बढ़ेगी यहां और भी यह बीचे कुछ है लोग बेटी इन से भी बात करते हैं आप से जानना चाहूंगी चाची किसका एक्जाम दिलाने आई है मम्मी पापा नहीं आए आते हैं? बेटी का बया कर देंगे के पढ़ाएंगेाँ आगे? क्या चाहते हैं स्योति है पोती क्या बने आपकी? आपक हिच्छा होते हैं यहीं बनती हैं और क्या है होते हैं Price pati परिछा दिलावेला कहा की चल दादी परिछा दिया दे तो दियावेल इलीखे कहां से आई हैं आप पलंगा से आए हैं अपनी पत्नी का दिलाने हैं अचा पत्नी का एक्जाम दिलाने हैं पत्नी को आगे पढ़ाएंगे जरूर पढ़ाएं किई। का जनता से लगाओ क्योंकि वो अल्रेडी सर्पांच है एक पंचायत का तो जनता का भी फ्रासाब उसका विश्वास जीतना है जनता का प्यार है कि आगे में और बढ़ है तो सिच्छित होना जरूरी है ना तो हमने उसको सपोर्ट किया कि आओ आगे बढ़ो उसका भी मनोब मेरा साधी 2017 तो अभी तो ट्वेल्थ का एक्जाम दीने आई हूँ तो बहुत कम उम्र में शादी हो गई है तो आप क्या करते हैं हम कोजिंग चलाते हैं वान टू टेंथ पढ़ाते हैं और आप बच्ची के आया है जाम देनाले के लिए अब एक्जाम दिवाने आई हैं कह लना से आई हैं पंगा से लस ऺना से तो आप क्या चाती हैं चालते हैं सुझाम आप बतारे हू़ी मुद्टी मोद्गा या किकर्ड़वी द्यार अपर्ते हैंच शिच्चा आप किसेसे समाझ में आप क्या चाहते हैं आपकी पत्मी आप तो बतार, रिखा ने बने अंपने अजे धूं farmers लग मघमें चाहता हुआ भास की पखहना deeper के लिए यह सुनके बहुत मुझे अच्छा लगे कि ऐसे माना जाता है कि लोग शादी के बात पढ़ते नहीं है लेकिन ये एक बहुत बड़े अच्छे मतलब इनकी बात में सुनके मुझे बहुत अच्छा लगा कि अपनी पत्नी का एक्जाम दिलवाने आया है और चाहते हैं कि आगे इनकी पत्नी है जो टीचर बने और भी लोगों को आपने सुना एक दादी भी अपनी पोती का एकजाम दिलवाने के लिए तो सभी फ्रेयंट्स को आपने सुना तो आज इस वीडियो में इतना ही बने रहे लाइक शीटी केसाथ साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे फेजु पेज को लाइक करें, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद साथ ही हमारे फेज़ा देखने के लिए अपनी पतनी का एक्जाम दिलवाने आए हैं ट्वल्थ का पढ़ाएंगे जरूर पढ़ाएं क्योंकि उसका जनता से लगाएं क्योंकि वो और डिसर पंच है एक पंचायत का देखिए फिलाल तो पंच साल उसका सरपंच है तो जनता का सेवा करना ही है